आप सभी को हमारे इस video में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने गूगल के अंदर data and messaging setting कैसे यूज करते हैं और उसके अंदर देखने को मिलता है device phone number setting, यानी कि data and messaging setting के अंदर device phone number setting देखने को मिलता है। इस सेटिंग को कैसे यूज करते हैं वही मैं आपको इस video के अंदर बताने वाला हूं। तो चलो दोस्तों आज का video को लेते हैं स्टार्ट। video को स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, video पसंद आए तो video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको करने क्या है, अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको गूगल ओपन कर लेना है। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखने को मिलता है data and messaging setting, आपको इस पे क्लिक करना है और ये सेटिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो जब आप इस सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का पेज देखने को मिलता है और यहाँ पे device phone number देखने को मिल जाता है, यानी कि आपके डिवाइस के अंदर जितना सा भी सिम कार्ड पड़ा होगा उसका यहाँ पे आपको नंबर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे देखने को मिलेगा control how other contact with you, यानी कि अपने डिवाइस को और भी कंट्रोल करना चाहते हो दूसरे किसी नंबर से तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा गूगल अकाउंट डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट उसके बाद कॉम स्लैश फोन, यानी कि अपने गूगल को यहाँ पे पूरी तरीके से आप कंट्रोल कर सकते हैं। जो आपके गूगल अकाउंट के अंदर नंबर लगा हुआ है उसी से अपने गूगल अकाउंट को आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस सेटिंग से यही होता है कि अपने गूगल ड्राइव के अंदर जो आपने नंबर सेव करके रखा है अपने device phone number को, वहां पे आप कंट्रोल करने के लिए अपना नंबर सेव कर सकते हैं। आपका गूगल अकाउंट आपके बजाय कोई दूसरा बंदा उसे कंट्रोल नहीं कर सकता, जैसे उसका पासवर्ड चेंज या दोस्तों उस जीमेल अकाउंट यानी कि उसका जीमेल आईडी चेंज करना चाहता है, जैसे आपको यहाँ पे पूरा डिटेल्स में बताया गया है। आपके द्वारा यहाँ किए गए परिवर्तन ये नहीं बदल सकते, यानी कि जो यहाँ पे आप परिवर्तन करेंगे कोई दूसरा बंदा उसे बदल नहीं सकता। कि अन्य गूगल सेवाओं आपकी संख्या का उपयोग कैसे करती हैं, आप नियंत्रित कर सकते हैं कि मेरे खाते में आपके फ़ोन नंबर का उपयोग कैसे किया जाता है, यानी कि अपना पूरा खाता यहाँ पे आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो ऐसे अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर इस सेटिंग को यूज करते हैं जो आपको गूगल के अंदर देखने को मिल जाती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, इस video के लिए इतना ही। video पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।